सब्सक्राइब कीज़े कुक विद लुबना को और बेल आइकन को दबाईए ताकि मेरी कोई भी लेटेस वीडियो आपसे मिस नहों, इट्स टोटली फ्री हलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ स्वीट और स्पाइसी फ्राइड चिकन ड्रामिस्टिक्स की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, ये बहुत ही डिलिश्यस और यमी रेसिपी है, आप इसको जरूर ठ्राय की चुगा, आएए हम इसके इंग्रीडिन्स पर एक नजर डाल एक टेबिल स्पून अद्रक और एक टेबिल स्पून लहसन का पेस लिया है, दो टेबिल स्पून नीबू का रस लिया है, आप इसकी जगा सिर्गे का भी इस्तमाल कर सकते हैं, वन एना हाफ टी स्पून नमक लिया है, वन टी स्पून लाल मिर्स का पाउडर लिया है, आप टेबल स्पून टोमेटो केचप लिया है, चार टेबल स्पून रेड चिली सॉस लिया है, दो टी स्पून सोया सॉस लिया है, एक टेबल स्पून अध्रा को लैसुन का पेस्ट लिया है, एक टेबल स्पून कुटी भी लाल मिर्च लिया है, और एक टी स्पून नमक लिया है, एक टेबरे स्पून मैंने सफेद तिली हैं जिससे कि हम इसको गार्निश करेंगे और दो टेबरे स्पून हम ओयल का इस्तमाल करेंगे सबसे पहले एक बड़े मिक्सिंग बाउल में हम चिकन को ट्रांसफर कर देंगे और इस पर हम डालेंगे नीबू का रस अद्रक और लैसुन का पेस्ट साथ में डालेंगे नमक नमक का आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं और पिसीवी लाल मिर्च पाउडर और इन सबी को हम हादों की मदद से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इस मिक्स्चर को हम कम से कम दो घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रख देंगे अगर आपके पास टाइम के शॉर्टेज है तो आप कम से कम आदा घंटा रखें हमने अपने चिकन को दो घंटे के लिए मैरिनेट कर लिया है और अब हम chicken के pieces की coating कर लेंगे conflore के अंदर इसको इस तरह से घुमाते भी हम इसको coat कर लेंगे इसकी जादा मोटी coating नहीं करेंगे extra conflore हम इस तरह से ज़ार देंगे ये देखिए इस तरह से ये देखिए हमने सभी chicken के pieces को अच्छे से conflore में coat कर लिया है और अब हम इनको deep fry करेंगे हाई हीट पर हम oil को गरम कर लेंगे और फिर gas की flame को medium कर लेंगे और इसका temperature भी हम medium कर लेंगे oil का और इसमें एके करके chicken के pieces को हम add करते जाएंगे हमें इसको बहुत ही slowly cook करना है क्योंकि हमें इससे अंदर तक cook करना है देर से 2 minute के बाद हम इसको पलटना शुरू करेंगे इससे पहले हम इसको नहीं पलटेंगे वरना कॉन फ्लोर की coating उतर सकती है इसको मैंने बहुती slow flame पर 10-12 minute के लिए cook कर रहा है और ये देखिए chicken ने हड़ी को छोड़ना शुरू कर दिया है यही इसकी पहचान है जब chicken हड़ी को छोड़ दे तो समझ लीज़े आपका chicken गल गया है और अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ये देखिए इस तरह से सेम इसी प्रोसेस से हम बाकी के सभी chicken को fry कर लेंगे और अब हम एक पैन लेंगे उसमें दो टेवे स्पून ऑईल डालेंगे और ऑईल के गरम होते ही हम इसमें अद्रक और लेसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे दो मिनट के लिए फ्राय कर लेंगे यह देखिए दो मिनट हमने अद्रक और लेसुन को भून लिया है और अब हम इसमें कुटी भी लाल मिर्चा अड़ कर देंगे और साथ में अड़ कर देंगे नमक साथ में हम इसमें तिल की आधी कुएंटिटी यहां पर एड़ कर देंगे आधी बचा लेंगे हम गार्निशिंग के लिए और इन सभी को हम लो टू मीडियम फ्लेंपर दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे सभी साथ बहुत अच्छे से आपस में मिक्स हो गए है और अब हम इसमें एक एक करके चिकन लेक्स के पीसे अड़ करते जाएंगे और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सभी साथ अच्छे से इसमें कोट हो जाए हम इने हलके हलके हाथों से मिलाएंगे ताकि हमारे चिकन के पीसे तूटे नहीं और सॉस बहुत अच्छे से चिकन के हर पीस पर कोट हो जाए ये देखिए कितना यमी लग रहा है हम दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम इसको तिल से गार्निश कर लेंगे और ये लिजे हमारी स्वीट एन स्पाइसी चिकन ड्रामि स्टिक्स बंद कर तयार है ये देखने में जितनी खुबसूरत लग रही है खाने में ये उतनी ही टेस्टी है आप इसको एक बार जरूर ठ्राइ किज़े आप शूर ये आपको जरूर पसंद आएगी और अगर आपको अगाश कि मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले वीडियो को फ्रेंड्स और एलेटिस के साथ शेयर जरूर करें और मेरी इस वीडियो को लाइक करें थैंक यू सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो